हेलो बच्चों, welcome to excellent academy Kurhadi. Excellent academy Kurhadi में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस video में एचएससी 12th class physics का चैप्टर सेकंड का Mechanical Properties of Fluid का जो आज की video का टॉपिक है वो है लेक्चर नंबर सेवन। तो लेक्चर नंबर सेवन में आज की इस video में मेजरमेंट ऑफ pressure, तो pressure के मेजरमेंट के बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो pressure को मेजर कैसे करते हैं? तो मेजर करने के लिए हमारे पास दो डिवाइस है, barometer और एक है open tube manometer. तो barometer और open tube manometer से हम pressure measure कर सकते हैं। तो किस तरह से barometer का यूज करेंगे, किस तरह से manometer का यूज करेंगे तो हम pressure फाइंड आउट कर सकते हैं, उसके बारे में डिटेल में आज की इस video में डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, तो अब फिजिक्स के कंसेप्ट और डेरिवेशन आपके लिए हो जाएंगे आसान, बने रहे हमारे साथ। तो हमारा एक्सलेंट एकेडमी कुराड़ी इस चैनल को लाइक्स करें, शेयर करें, सब्सक्राइब भी करें और साथ में बेल आइकन पे प्रेस करें ताकि आपको नए नए video का नोटिफिकेशन मिलता रहे। इस पूरे video को देखने के बाद में अगर आपको ऐसा लगता है कि सच में हमको ये जो टॉपिक है barometer और manometer का यूज pressure measure करने के लिए किस तरह किया जाता है, ये अगर आपको हंड्रेड परसेंट समझता है तो प्लीज कमेंट सेक्शन में बताएं कि आपको ये video कैसा लगा। करते हैं नाउ स्टार्ट करते हैं मेजरमेंट ऑफ pressure. ठीक है, तो मेजरमेंट ऑफ pressure के ऊपर इस तरह से क्वेश्चन पूछ सकता है बोर्ड के एग्जाम में कि what is pressure meter, pressure meter क्या होता है। ठीक है, pressure मीटर यानी pressure जिससे मेजर करते हैं उसको अपन क्या बोलेंगे, pressure मीटर बोलेंगे। तो what is pressure meter, state and explain instrument use for measurement of pressure. तो pressure को मेजरमेंट करने के लिए ऐसे कौन से इंस्ट्रूमेंट है उसको स्टेट करो और उनको एक्सप्लेन करो कि किस तरह से उन इंस्ट्रूमेंट का यूज करके हम pressure measure कर सकते हैं। तो चलो स्टार्ट करते हैं इस क्वेश्चन का आंसर। ठीक है, तो pressure मीटर क्या होता है? तो pressure मीटर एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जो यूज होगा measure of pressure. Measure pressure को मेजर करने के लिए जो इंस्ट्रूमेंट यूज होता है उसको हम क्या बोलते हैं, pressure मीटर। इसी को नाम है प्रेशर गेज या वैक्यूम गेज, उसी को प्रेशर गेज भी बोलते हैं या वैक्यूम गेज भी बोलते हैं। तो two instrument which are commonly use to measure a pressure. तो pressure को मेजर करने के लिए कॉमनली टू इंस्ट्रूमेंट का यूज किया जाता है, एक है mercury barometer और एक है manometer, open tube manometer. तो ये दो इंस्ट्रूमेंट है जिससे हम pressure क्या कर सकते हैं, मेजर कर सकते हैं। तो चलो बात करते हैं mercury barometer. तो mercury barometer क्या होता है उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो mercury barometer एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है दैट मेजर atmospheric pressure. तो ऐसा इंस्ट्रूमेंट जो मेजर करेगा atmospheric pressure उसको हम क्या बोलेंगे, barometer. अब बैरो का मतलब ही होता है, इस बैरो का मतलब ही होता है pressure, ठीक है, और मीटर का मतलब मेजर करने वाला। तो barometer एक pressure measure करने वाला डिवाइस है और जनरली atmospheric pressure measure करते हैं इससे।
ठीक है। और इस barometer इंस्ट्रूमेंट में मर्क्यूरी का जनरली यूज किया जाता है, इसलिए इसको mercury barometer बोलते हैं। तो mercury barometer क्या है? एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जिससे हम atmospheric pressure क्या कर सकते हैं, मेजर कर सकते हैं, ठीक है। तो अपने अर्थ जो होती है, अपने अर्थ सरफेस, तो इस अर्थ सरफेस के ऊपर एटमॉस्फेयर बना हुआ है, तो एटमॉस्फेयर का pressure, अ, किसी भी लिक्विड के ऊपर लगता है। जैसे कि फॉर एग्जांपल ये कंटेनर है, इस कंटेनर में लिक्विड है, इस लिक्विड के ऊपर atmospheric pressure अप्लाई हो रहा है, तो उस atmospheric pressure को हम मेजर कर सकते हैं इस mercury barometer से, ठीक है। और इस mercury barometer को फर्स्ट टाइम इस एटमॉस्फेयर का pressure measure करने के लिए इस mercury barometer को इन्वेंट करने वाले जो साइंटिस्ट थे वो इटालियन साइंटिस्ट थे, जिनका नाम है एवेंजलिस्टा Torricelli. तो एवेंजी, एवेंजेलिस्टा Torricelli नाम के साइंटिस्ट ने, इटालियन साइंटिस्ट थे, इन्होंने ये first time mercury barometer instrument invent किए थे, जिससे उन्होंने एटमॉस्फेयर का pressure क्या किए थे, मेजर किए थे, ठीक है। अब इस mercury barometer का स्ट्रक्चर, इसका किस तरह से यूज किया जाता है उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। चलो बात करते हैं कि mercury barometer में क्या-क्या होता है। तो mercury barometer में क्या होता है, तो mercury barometer में एक ग्लास ट्यूब, अ, लिए, तो ग्लास ट्यूब 1 मीटर लेंथ की थी और उसका डायमीटर था अबाउट 1 सेंटीमीटर। तो इसकी जो लेंथ थी mercury barometer की वो 1 मीटर थी, मतलब इस-, ये एक्चुअली पहले स्टार्टिंग में वर्टिकल थी, इन्वर्टेड नहीं थी, ठीक है। तो mercury barometer में एक ग्लास ट्यूब लिए जो 1 मीटर लेंथ की थी, जिसका डायमीटर 1 सेंटीमीटर था, इसका डायमीटर 1 सेंटीमीटर था, और इसको पूरा मर्क्यूरी से क्या किए थे हमने, फिल्ड अप किए थे इसके ब्रीम तक। और इसको फुल भरने के बाद में it is quickly inverted into a small dish. ये एक स्मॉल डिश है या कंटेनर है जिसमें mercury barometer को उसके ब्रीम तक भरने के बाद में उसको इन्वर्टेड कर दिए, मतलब उल्टा कर दिए, ठीक है, ओके। और इस, इस डिश के अंदर क्या है, मर्क्यूरी, कंटेनिंग मर्क्यूरी, ठीक है। अब level of mercury in a glass tube lowers as a some mercury spills in a dish. तो इस, इस, इस ग्लास ट्यूब के अंदर जो मर्क्यूरी का जो लेवल था वो कैसा हो गया, लोअर हो गया, मतलब डिक्रीज हो गया, क्योंकि कुछ मर्क्यूरी उस डिश के अंदर स्पिल हो गया, स्पिल मतलब चला गया, ठीक है। तो it is seen that mercury in a tube falls till the height become h equal to 76 centimetre. 76 centimetre बोले तो 760 mm अबव, अबव मर्क्यूरी लेवल। इसका मतलब ये है कि ये जो मर्क्यूरी ट्यूब के अंदर का जो लिक्विड फॉल हुआ, तो इस लिक्विड कॉलम की जो हाइट थी वो हाइट 76 सेंटीमीटर ऑब्जर्व की गई। ऑब्जर्व, ये चाहे आप 1 metre long length mercury tube लो या ग्लास ट्यूब लो या उससे ज्यादा लेंथ की ग्लास ट्यूब लो, उसमें जो मर्क्यूरी का जो लेवल जो होगा फॉल होने वाला, तो सरफेस से 76 सेंटीमीटर बोले तो 760 mm, 760 mm अबव मर्क्यूरी लेवल, इस मर्क्यूरी लेवल से अबव 76 76 सेंटीमीटर 760 mm इतने हाइट तक वो मर्क्यूरी लेवल क्या होगा, फॉल्स होगा, ठीक है।
और जो यहाँ पे गैप बनेगी, द गैप डज, जो गैप बनेगी, a gap created between surface of mercury, ये जो surface of mercury in a glass tube, इस ग्लास ट्यूब के अंदर जो सरफेस ऑफ मर्क्यूरी रहेगा एंड ये जो इसकी क्लोज एंड रहेगी ग्लास ट्यूब की, तो इसमें जो गैप रहेगी तो इस गैप में नॉट कंटेन एनी एयर, इसके अंदर कोई एयर नहीं होती, जिसमें जिसको हम वैक्यूम बोल सकते हैं, तो इस वैक्यूम को Torricelli वैक्यूम बोला जाता है, ठीक है। इस वैक्यूम को क्या बोला जाता है, तो Torricelli वैक्यूम बोला जाता है, ठीक है। अब यहाँ पे कोई एयर नहीं है, इसीलिए यहाँ पे pressure at the upper end, इस अपर एंड पे जो pressure रहेगा, मतलब upper end of mercury, mercury column, इस मर्क्यूरी कॉलम के अपर एंड पे जो pressure रहेगा वो क्या रहेगा, जीरो रहेगा। इनसाइड द ट्यूब वो क्या रहेगा, जीरो रहेगा। तो pressure at a point A, इसलिए pressure इस पॉइंट ए पे क्या रहेगा, जीरो रहेगा। तो pressure at a point A P of B क्या रहेगा, जीरो रहेगा। ओके, अब हम कंसिडर करते हैं एक पॉइंट सी, हमको तो pressure इस पॉइंट बी पे निकालना है जो Atmospheric Pressure रहेगा, ठीक है। तो हम पॉइंट सी की बात करेंगे। Let us consider point C on a mercury surface in a dish. इस डिश के अंदर, इस मर्क्यूरी सरफेस के ऊपर हमने एक पॉइंट सी कंसिडर कर दिए एंड अनदर पॉइंट बी, और एक और एक बी पॉइंट कंसिडर किए inside the tube same horizontal level as that of point C. इस पॉइंट सी के हॉरिजॉन्टल लेवल में इनसाइड द मर्क्यूरी ट्यूब में हमने एक पॉइंट बी कंसिडर किए। तो pressure at a point C, ये जो पॉइंट सी पे जो pressure रहेगा वो इक्वल रहेगा Atmospheric Pressure के इक्वल रहेगा, क्योंकि because it is open to atmosphere, क्योंकि ये पॉइंट सी एटमॉस्फेयर को ओपन है, इसलिए पॉइंट सी पे जो pressure रहेगा वो Atmospheric Pressure के बराबर रहेगा। ओके, अब बी और सी अब सेम हॉरिजॉन्टल लेवल पे, बी और सी सेम हॉरिजॉन्टल लेवल पे, इसलिए pressure जो पॉइंट बी पे रहेगा वो pressure पॉइंट सी के बराबर रहेगा, बोले तो Atmospheric Pressure के बराबर ही रहेगा। मतलब पीबी पीसी के इक्वल रहेगा और पीसी पी नॉट के इक्वल, मतलब Atmospheric Pressure के इक्वल रहेगा, इसलिए pressure at a point B ultimately atmospheric pressure के इक्वल रहेगा, ठीक है। अब बताओ ये जो पॉइंट बी जो है inside the mercury tube, mercury tube के अंदर है, ठीक है, ग्लास ट्यूब के अंदर है, ठीक है। uh, कितने डेप्थ पे, कितने हाइट पे, तो एच हाइट पे जो 76 सेंटीमीटर थी, ठीक है, below the point A, point A के बिलो, और इस मर्क्यूरी की डेंसिटी जो है वो रो है, ठीक है। तो then according to Pascal law, Pascal law के हिसाब से इस पॉइंट बी पे जो pressure रहेगा वो P A equal to H rho G, H density और ग्रेविटी इसके बराबर होता है अकॉर्डिंग टू pascal law, ठीक है। अब pressure at a point B तो वो Atmospheric Pressure है, तो Atmospheric Pressure लिखेंगे पी नॉट, ठीक है। और pressure at a point, इस पॉइंट ए पे pressure क्या था, जीरो था, क्योंकि यहाँ पे वैक्यूम था, तो एच जी, एच रो और जी, तो Atmospheric Pressure का formula क्या होगा, रो एच जी। तो इस तरह से हमको हाइट पता है, इस लिक्विड की डेंसिटी पता है, ग्रेविटी पता है, तो हम Atmospheric Pressure हम निकाल सकते हैं, ठीक है।
तो जो हाइट होती है मर्क्यूरी कॉलम की, आपको नोट में याद रखना है, atmospheric pressure generally express length of mercury column, length of mercury column में एक्सप्रेस करते हैं तो length of mercury column 76 centimetre थी, 760 mm Hg था, सेवन, सेवन मतलब 76 सेंटीमीटर ऑफ मर्क्यूरी था, उसी को हम 76 सेंटीमीटर बोले तो 760 mm ऑफ मर्क्यूरी होता। इसीलिए mercury barometer का जो atmospheric pressure जो रहेगा उसको हम एक्सप्रेस करेंगे 76 सेंटीमीटर ऑफ मर्क्यूरी कॉलम या 760 mm ऑफ मर्क्यूरी कॉलम। और 1 एम एम एच जी याद रखना, 1 एम एम एच जी यानी वन टॉर, वन टॉर्सिल होता है, याद रखना 1 एम एम एच जी यानी कितना होता है तो 1 टॉर्सिल। लेकिन ये जो centimetre of M M H G, M M of, M M of H G जो था, seven, seven hundred sixty M M of H G, ये ऐसा यूनिट नहीं है। इसीलिए हमको स्टैंडर्ड अगर Atmospheric pressure फाइंड आउट करना है तो एच की वैल्यू, डेंसिटी की वैल्यू, ग्रेविटी की वैल्यू लेंगे। तो एच की वैल्यू 76 सेंटीमीटर, तो सेंटीमीटर को हम एसआई यूनिट में कन्वर्ट करेंगे, बोले तो मीटर में कन्वर्ट करेंगे, तो सेंटीमीटर को मिनट, मीटर में कन्वर्ट करने के लिए 76 को 100 से डिवाइड करेंगे तो 0.76 मीटर आ जाएगा। डेंसिटी होती है 13.6, मतलब, अ, मर्क्यूरी की जो डेंसिटी होती है 13.6 ग्राम पर सीएम क्यूब होता है, तो इसको केजी पर मीटर क्यूब में कन्वर्ट करेंगे तो कितना आएगा, 13,600 आएगा। मतलब इस ग्राम को केजी में कन्वर्ट करेंगे तो 1000 केजी होगा, सेंटीमीटर को मीटर क्यूब में कन्वर्ट करेंगे तो ten to power six metre cube होगा, फिर टेन टू पावर सिक्स से ten to power three cancel हो जाएँगे तो टेन टू पावर थ्री बचेगा, तो टेन टू पावर थ्री और ये पॉइंट सिक्स जो हटेगा तो वन थ्री सिक्स के ऊपर दो जीरो आ जाएँगे, मतलब 13,600 केजी पर मीटर क्यूब हो जाएगा। और ग्रेविटी कितनी 9.8। तो ये सभी वैल्यू इसके जगह पुट करेंगे तो इसका जो कैलकुलेशन होगा वो आएगा 1.013 टेन टू पावर फाइव। तो 1.013 टेन टू पावर फाइव और ये जो यूनिट इनको कन्वर्ट करेंगे तो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर आ जाएगा। तो 1.013 टेन टू पावर फाइव न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। इस न्यूटन पर मीटर स्क्वायर को हम क्या बोलते हैं, पास्कल, ठीक है। तो 1.013 टेन टू पावर फाइव पास्कल ये आपका स्टैंडर्ड atmospheric pressure है, ठीक है। तो इस तरह से हमने atmospheric pressure हमने, आ, atmospheric pressure का एक्सप्रेशन mercury barometer से हमने निकाले और mercury barometer से इस तरह से, अ, atmospheric pressure को क्या किया जाता है, मेजर किया जाता है। मतलब हाइट ली जाती है और डेंसिटी ली जाती है और ग्रेविटी। तो ये जनरली 1.013 टेन टू पावर फाइव पास्कल निकलता है, ओके। अब बात करते हैं सेकंड इंस्ट्रूमेंट की, manometer. तो manometer से क्या कर, कर सकते हैं, तो कोई भी सिस्टम, gaseous system का हम pressure फाइंड आउट कर सकते हैं। तो manometer is a device that use to measure pressure of gas. तो कोई कंटेनर होगा, मान लो ये कंटेनर है, ठीक है, स्फेरिकल कंटेनर है, इसके अंदर गैस है, तो इस गैस का, gaseous system का हम pressure फाइंड आउट कर सकते हैं manometer. तो manometer एक ऐसा डिवाइस है जिससे हम, अ, कोई भी गैस का pressure हम फाइंड आउट कर सकते हैं। तो manometer consist U tube, U shape tube, इसमें एक यू शेप ट्यूब होती है जो पार्टली फिल होती है लो डेंसिटी लिक्विड। यहाँ पे जो लिक्विड होता है वो कम से कम डेंसिटी वाला होता है, तो कम से कम डेंसिटी सॉरी वाटर की और केरोसिन की होती है, तो जनरली इसमें वाटर या केरोसिन का यूज करते हैं, ठीक है। तो following figure show open tube manometer, ये following figure open tube manometer को शो कर रही है। इसमें इसमें यूट्यूब में से एक जो ट्यूब है कि जो आर्म है लेफ्ट वाली आर्म, ठीक है, तो one arm of manometer is open to atmosphere, ये एटमॉस्फेयर को क्या है ओपन है, other is connected to D, ये अदर जो आर्म है ये कनेक्टेड टू डी, जिसमें ये कंटेनर है, ये कंटेनर डी है जिसका हमको pressure measure करना है, तो जिसका pressure पी होगा जिसको हमको क्या करना है मेजर करना है, ठीक है। अब pressure at a point A, point A पे जो pressure रहेगा वो atmospheric pressure रहेगा, और atmospheric pressure तो हमने barometer से हमने मेजर कर ही दिए थे 1.013 ten to power 5 newton per metre square, जिसको हम पास्कल भी बोलते हैं, तो ये pressure हमको पता रहेगा, ठीक है। तो two point to find the pressure at a point C, तो pressure at a point D पे फाइंड करने के पहले आपको pressure at a point C find करेंगे, ठीक है। तो to find pressure at a point C which is expose to pressure of gas in a container, तो ये जो pressure at a point C, point C पे जो pressure आ रहा है, तो यहाँ पे कंटेनर के अंदर जो गैस थी वही pressure इस पॉइंट सी पे आ रहा है, ठीक है। तो अब ये pressure को फाइंड करने के लिए वी कंसिडर, इस पॉइंट सी के ऊपर का pressure फाइंड करने के लिए हम कंसिडर करेंगे एक पॉइंट बी जो ओपन आर्म के अंदर है, ठीक है, open arm of manometer at a same at the same level as a point C. तो पॉइंट सी पे जो हॉरिजॉन्टल लेवल पे जो रहेगा, मतलब पॉइंट सी जहां पे उसी लेवल पे आर्म जो manometer की लेफ्ट वाले आर्म है, जो ओपन आर्म है, वहां पे पॉइंट बी कंसिडर करेंगे, तो दोनों हॉरिजॉन्टल लेवल पे है, इसलिए पॉइंट बी और पॉइंट सी का जो pressure रहेगा वो कैसा रहेगा, इक्वल रहेगा, ठीक है। तो pressure एट डी निकालने के लिए pressure एट सी निकालना पड़ेगा, pressure एट सी निकालने के लिए pressure एट बी निकालना पड़ेगा। तो pressure at a point B आपको पता है, pressure at a point B क्या होता है, पीए, और ये जो मर्क्यूरी का जो कॉलम होता है, मर्क्यूरी कॉलम, इसकी जो हाइट होती है, तो क्या होगा, PA equal to PB equal to PA PA plus rho H G, rho sorry H rho G. तो हाइट, डेंसिटी और ग्रेविटी, यहाँ पे हाइट, इसकी डेंसिटी और यहाँ पे ग्रेविटी, ये आपको तो पता है अकॉर्डिंग टू pascal law, ठीक है। अब पीसी जो होगा, अब पीबी एनएच क्या है बताओ, पीसी, क्योंकि pressure at a point B वो किसकी इक्वल था, pressure at a point C, तो pressure at a point B को हम pressure at a point C लिख सकते हैं, और pressure at a point A आपका atmospheric pressure था, तो plus rho H H rho G जैसा का वैसा रहेगा, तो ये हाइट ऑफ लिक्विड कॉलम रहेगा about the point B, rho N A density है, G N acceleration due to gravity. फिर अकॉर्डिंग टू pascal law आपको पता है पॉइंट सी, मतलब यहाँ पे पॉइंट सी पे जो pressure है वही pressure एट पॉइंट डी पे रहेगा, तो according to Pascal law pressure at a point C as a same as a point D inside the chamber, inside जिस चैम्बर में जो pressure रहेगा वही यहाँ पे, यहाँ पे जो pressure रहेगा पॉइंट सी पे वही इनसाइड में pressure रहेगा। तो देयरफॉर pressure, pressure जो पी रहेगा, तो डी का जो pressure था वो pressure क्या था, पी था, तो पी इक्वल टू क्या रहेगा, पीसी, और पीसी की वैल्यू क्या थी, P naught plus H, H rho g थी, तो पीसी की जगह क्या आएगा, P naught plus H rho g आएगा, ठीक है। तो उस कंटेनर का जो pressure रहेगा P equal to P naught plus H rho g रहेगा, ठीक है। तो पी नॉट को अगर उधर लाते हो तो यही pressure डिफरेंस निकलेगा, P naught minus, P minus P naught equal to H rho g, ठीक है। तो इस तरह से हमने इस गैसेस सिस्टम का भी pressure हमने फाइंड आउट किया। तो ये pressure फाइंड करने के लिए pressure at a point C निकालना पड़ेगा, pressure at a point C निकालने के लिए pressure at a point B, तो pressure at a point B निकाले, P A equal to H rho g, फिर पी बी पी सी की इक्वल है क्योंकि हॉरिजॉन्टल लेवल पे है, तो पी सी इक्वल टू और पी ए की वैल्यू atmospheric pressure है वो, तो पी नॉट आएगा plus H G H rho g रहेगा जैसा का वैसा, फिर पी सी और पी डी दोनों बराबर रहेंगे, तो पी डी एन एच क्या था आपका, pressure था पी, तो पी इक्वल टू पी सी रहेगा। तो इस तरह से हमने manometer का यूज करके भी गैसेस सिस्टम का हमने pressure फाइंड आउट कर दिए, ठीक है।